तुम्हें मेरी अम्मी का नहीं पता यार वो बहुत वहमी हैं पिछले वक्तों की आउरत कि जब तक शौर खाना न खाले रोटी को हाथ नहीं लगाना मैं सरफ उनकी वज़ा से परेशान हूँ सिवायत तसली देने के किया भी किया जा सकता है यार दफ्तर वालों को कुछ पता नहीं फैक्टर की तरफ गए नहीं कोई फून नहीं पैगाम नहीं कुछ समझ में नहीं आता कि आखिर यका यक पहले कभी वो इस तरह बगेर इतला की कहीं गए मेरा मतलब है के नहीं यार कितने भी अमर्जंसी क्यूं नहीं वो गर खुद इतला कर देते हैं कि इसलिए तो मैं तुम बता रहे थे कि वो लिक्षे वाला गुलू पे तलकीवंकी देकर गया था खुदा ना कर ना कि अन लोगों की इतने हिम्मत नहीं हो सकती के तुम्हें उसके घर का पता है नहीं उसके घर का तुनी हाँ नासर के घर का पता है मुझे कि उता कि कसम मकर ये हरकत डेट क्या हुआ डेट जो कि में ही हुआ इसरी अचिड़न ठोकिया एक्सिडेंट एकसिडेंट एकसिडेंट को कि अन्षा कि कोई बात नहीं वांद रख सकूस्ष का तुमष्ट कर ना इमाह ने बताना मगड़ अध्यड़ आप तो श्यां आप मुझे देखने तो देए आप यहां सीधे लेड़ आप तुम यह तक्या रखो यह रखो यह भी रखो डेड़ आप अब लेड़ जाए आप तुम अपनी डॉक्टरी मुझ पर नासमाना मैंने कहा ना कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ आप ठीक नहीं है डेड़ मैं मुम्ताव साफ को फुम करता हूँ नो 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 इस हादसे की खबर किसी को नहीं होने चाहिए तुम चलो जी हम तो बस जाही रहे थे अच्छा ना जी फदा आफिस फदा आफिस अलका फदा आफिस एक्सिदेंट कहा हूँ डेड़ किसके साथ किस चीज से छोड़ो ना इस बात को चोट और पिभारी तो चाहन का सदका होते है बेटजी क्या बात है डेड़ आप मुसे कुछ मैंने का ना बेटजी जो हो गया उसे छोड़ें पैस ना करो मैं नहीं चाहता कि इस हादिशे की खबर किसी को हो तुमारी मां को भी नहीं मगर डेड़ इस तरह तो तुम ऐसा करो गाड़ी निकाल कर तरवासे तक लाओं डाक्टर शोगत का उस्पिटल देखा ना तुमने बस मुझे बहां तक ले चलाओ जाओ नास फिर दर दो आए असलाले कुम आले कुम आले कुम कैसी सिस्टर आप ठीक क्यान सब्सक्राइब ड़ू किसको कह रही है एक तो सिस्टर आप शक्याते मडी लगाती है और बुजे दूसरी है दिन की डूटी वाली लमी सी तुमें बोलना माना है छुप कर लेटे सिस्टर एक बात तो बताएं यह आप मुझे अभी से डॉक्टर क्यों कहना शूर कर दिया आपने अभी तो हमारी डिक्री में बहुत आई मैं हमारे लिए तो आप डॉक्टर बन चुके बाकी रही डिग्री तो इसमें देर कितनी है वैसे नासिर भाई आपने बताई आपक तो मेरी सेथ पहले जरूरत से कुछ ज़्यादा अच्छी है पिछे करें आप इसे ना लून ना मेरी तता तेल पका के ले आती हैं मैंने पीता इसे तो खिलानी है तो कोई अच्छी सी चीज खिलाएं पुरास गुले टैप खुदा का वास्गुला टाइप खा लो इसे दे प्रोटीन होती है विटमन्स होती है यह आप तक्रीर कर रहे हैं इससे यह यखनी जिसको आप सूप पेंट कर रहे हैं ठंडी तो हो सकती है लेकिन पीने के लाइक नहीं हो सकती बस एक दोरा नासर भाई जैसे पड़े लिखे आदमी ने मुझे तीन दिन उपर तले साग ख गांता है लेकिन चौदरोगर्न मैंने उसको कह धीए अच्छा जोगुष तुमने उसको कहा था नहीं है फारंड किया दोब दिन क्या कहते है नासर भाई उर्दू में शरीए को उर्दू में कहते हैं वैसे आफल की वाद है पता नासर भाई को भी नहीं है लुए सफरी फ्राउ पिर अच्छी बाजनाब मैं जारा हूँ जी कल सुपा फिराओगा और देखो यह सूप पीले ना मेरा हम अचला से बेख और भाई खुलाओगों चला फिर इसको गए इसको गए जिए इधर दिखाव इसस्टर मैं से पिलर इसको पिलाए चलो भूकलो म यहां सिर, आओ, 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 यही बैठे हैं सर, मैं तो समझ रहा था आप नहीं हैं जी, लाइट्स तो सारी आओ थी सर, आओ, मैं बैठे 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 सुगिया था शायद, बैठो न अकड़ी क्यों है, चेहां सर, कैसे तो मैं रख दिया था वहाँ, जी सर, वो तो मैंने कली रख दिया था जी, उस्सी वक्त, मगर सर, आप, सवाल नहीं चलेगा माई सारी जी, कौफी प्योंगे? नहीं सर, शुक्रिया जी, नहीं अब इतनी भी बुरी नहीं बनाता हूंगा, नहीं सर, यह बात नहीं है जी, एक्शली सर, कौफी मुझे अच्छी नहीं लगती है जी, और हमेशा मुझे कौफी पिलाते हैं, बिलकुल अपने बाप पर गए हूंगा, बहुती चीज़ें इंसान अपने इर्दगर्द, अपने महाल से सीखता है यह सर, लेकिन उसकी बहुत सी आते हैं, मैनुरिसम, पस जें सर, मगर सर, आप मेरे वालिद के बारे में इतनी बाती हैं, एक तो बार बार ये याद कराना पड़ता है, कि माहिदे की मताबिक तुम्हें सिर्फ मेरे एहकामात की तामील करने हैं, आंके बंद करके, बगएर कुछ पूचे हैं, सही हैं जी, आम सॉरी सर, सुना है, कहां सर, वो तो जी, बहुत ही यरके हों सर, इसलिए तो खानशाबास हैं ना सर, कल उने अपने साथ अपने गाओं लेकर जा रहे हैं, कहां, दोक से जावल, पता नहीं सर, मुझे, गाओं का नाम तो ठीक से मालूम नहीं, जी, तो मालूम करना चाहिए था, या सर, अगर त होता तो खेर वे कब जा रहा है वो लोग वो सरकल जी दिन में किसी वक जा रहे हैं जी वहां उनका कोई शिकार विकार का भी प्रोग्राम है जी कोई वह बाजवाद से कुछ मारेंगे शिकार उन लोगों को शिकार के लिए कहीं जाने की क्या ज़रूरत जंगल जानियों और नहीं इंसानों के अंदर होते हैं और उन चीनों के अंदर तो बहुत बड़े-बड़े जंगल है घने गहरे और तारीक कभी जंगल देखा है तुम्हें या सर नहीं सर कभी देखो जाकर बहुत अजीब चीज़ होते हैं तो अगर आप कहें सर तो मैं कोशिश करूँगा जी उनके साथ जाने के कर नहीं नहीं तुम पहले ही जुरूरत से ज्यादा हम लोगों के करीब हो चुके तो अज्वे बत हो खान महरूज भी साथ जा रहा है जिन्दगी शत्रंच की बाजी नहीं है मिस्टर महरूज जिसमें प्यादे से लेकर बादशा तक सभी गरते रहते हैं बाजी खत्म हो जाती है लेकिन खेल जारी रहता है लेकिन इस गेम में नो सर नो सेकंड चैस ये तो ठीक है इफ्तखार साब लेकिन इस तरह कश्टियां जला के आगे बढ़ने की क्या जरूरत है जरूरत है महरू साथ लिए जिए जिन्दगी के रिंग में मैस पॉइंट्स के लिए नहीं नाकाउट विन के लिए उतरना चा कमाल है मेरे बाबाजान भी यही कहा करते है हमारा एज ग्रूप एक है ना शायद इसलिए खेलात प्रिंदों की दरा होते हैं कभी इस शाख पर कभी उस शाख पर अचा इफ्तखार साब यह बताए कि अगर मैं रखूं कैश की शकल में मोहिया ना कर सको तो क्या प्रापट की बात हम कर रहे हैं महरू साब इसमें करंसी नोट के अलावा कोई दमान अपने होती है इस ट्रांजेक्शन में सिर्फ दो लफस होते हैं नोट और स्प्लाइ जो हाथ यह लें देन करते हैं वो किसी तीसरी चीज़ को छूना पसंद नहीं करते हैं यही तो सारी नसीबत है कि सारा हिसाब किताब बाबाजान के पास है लाग दो लाग की बात हो तो मैं कुछ चक्कर भी जराओ इतनी बड़ी रक्म ऐसा नहीं हो सकता कि हम शुरू में छोटे पेमाने पे छोड़िए महरू साथ कोई और बात करें फिर कभी सरी मुझे अंदाजा नहीं था कि आप इस हद तक अपने वालिद साहब के दस्त निगर रहें मुझे तासुर दिया गया था कि आप बहुत आजाद खुदमुक्तार और इंडिपेंडन्ट हैं लेकिन मुझे हूं मैसूस होता है जैसे शायद आप अपनी मर्जी से खांस भी नहीं सकता है ये बात नहीं है इफ्तखाँ साहरी हो सकता है आपको मेरी बात बुरी लगी हो नहीं मेरा मतलब ये नहीं था कि मैं तो मैंने आपसे बताया ना महरूस साहब कि मुझे टॉप पर रहने का जनौन है मुझे कहते हैं ने कि शेर की एक दिन की जिंदगी गीदर की सौ साला हयात से बेटर है तो कुछ ऐसा ही नजरिया मेरा भी है खर नजरिया तो मेरा भी यही है अमल के बगार नजरिया खाली कार्थूस की तरह होता है मैरूस साब इन जिनों खाली कार्थूस से खाली चूड़िये इस मैंस को जब एक चीज़ आपके इख्तियार में ही नहीं है तो क्या क्या ले उट्था जाए जी माह अब मैं इस तरह करता हूं कि बाबाजान से बात करके देखता हूं आपकी मर्जी लेकिन एक बात वाज़े कर दो कि वक्त बहुत कम है बाबाजान कुछ दोस्तों के साथ सुबह इराके जा रहे है मैंने भी जाना है मैं महीं बात करूँगा उनसे वो आपसी कब तक हुई कुछ कह नहीं सकते लेकिन ज्यादा दिन नहीं लगें आप तो जानते हैं कि बाबाजान मस्रूफ आद्मी है तरस्डे को मुझे केनाल रेस्ट हाउस में एक साहब से मिलना है अगर कोई बात बन जाए तो मुझे महाँ अक्तला कर दीजगा रेस्ट हाउस तो देखा हुआ है न आपने जी हम कमाल करते हैं आप सारी जिन्दगी उसी आखे में गुज़ी है और फिर कैनाल रेस्ट हाउस तो मेरी पसंदीदा जगा है लेकिन आप मेरे में आप क्यों नहीं बनते हैं अगर हमारे साथ रहा तो इंशालला आपकी मिजबानी के लुट्स भी उठाएंगे लेकर अभी नहीं है और मैंने अपसे कहा था ना मिष्टर मैरूस कि में किसी के सामने नहीं आना चाहता आपके वाले साहब के भीए आए आपके वाले सामने नहीं है तो फे खॉड़ से जासका कोज बना। को पाई बना शब पाई फसमय को अ पाई ही ही है है ठीजा कुटे जिछा करें activities बात ये है इवराहीम कि इनसान की जिन्दगी का असल रूप ये ही है अब देखो ना इस जंगल में तरह तरह की मखलूकात हैं कीडों मकोडों से लेकर वैशी दरिंदों था छोटी छोटी नन्नी नन्नी चिडियों से लेकर बाजों और गिदों तक सभी कुछ मौजूद है हाँ बड़ी खौफनाक जगा है ये मगर इवराहीम हमारे लिए नहीं बही इनसान तो वो चीज है जिसने अपने से बीस गुना बड़े ताकतवर हाथी की कमर पर क्या कहते हैं उसे बेंच पर बच्चे को मिठा देता है इशारे से चलाता है उसे शेर और चीते को सरकस का मस्खरा बना के रख दिया है इसने कभी कभी मेरा दिल करता है इवराहीम कि किसी अपने से बड़े ताकतवर जानवर को अपने हाथ से मारू और उसे फिर अपनी आँखों के सामने मरता हुआ देखो तो भई सोच क्या रहे हो अभी शेहबास से बंदूक और गोड़ा मंगवाते हैं तुम अपना शाक पूरा करते हूँ आजाद जानवर पे हमला करने में एक कभाहत होती है इवराहीम कि वो आगे से भी दस दराजी कर सकता है समझ रहे हो ना भई कदीर बंदे हुए जानवर पर तो पच्चा भी फायर कर सकता है इसमें कौन सा कमाल है बहुत चहक रहे हो मैंने तुम से कहा था ना कि यहां से निकलोगे तो तुम्हारा खौफ खुद बखुद खत्म हो जाएगा वो तो ठीक है कदीर मगर मैं सारी जिंदगी यहां पर नहीं रह सकता जब तक वो शख्स पकड़ा नहीं जाता मुझे चैन से नीन नहीं आएगी कभी कभी तो मुझे यू लगता है कैसे वो शख्स एहमद कमाल है कसी बाते करते हो इबराहीम एहमद कमाल मर चुका है मैंने उसकी डेथ रिपोर्ट खुद देखी है भाई मगर हम तीनों में से तो किसी ने नहीं पर देखो इबराहीम देखो इबराहीम इनसान जब वहमी हो जाता है न तो उसे अंधेरे में पड़ी हुई रसी भी साप दिखाई देने लगती है तुम्हारे रास्ते में पॉल हो या कोई और हम से वो बच नहीं सकता झाल झाल! पानी पेपा, बहुत प्यास लगी है, अच्छा जी, इसमें चाह है जी और इसमें ठंडा पानी है, कौन सा पेश करूगी, पानी पेपा, बहुत प्यास लगी है, अच्छा जी, आप अपने ऐस शक्रिणि धी, अच्छा जी, अधा सब आपने युकर रहे हैं, ने जाए उसमें खाडचे हां, वह अधा है, बहुत बहुत खाड़ी है, बहुत ग्लांइज कर रहे हैं, वह दो जाए होज एक गिलास पानी मुझे भी दो अच्छा जी, अच्छा कि कि तुम तु बहुत अच्छी राइडर हो बैटी नहीं मुझे दो यह छोड़ एक मेरा यह जोड़ दो यह जोड़ एक इसको छोड़ती रही है भी जी चड़े नूँ जा तूँ पर बीबी पाड़ी बला हाँ हाँ पीला है मेरा बच्च पीला है वाल हो वैसे हाँ पी बीबी जी एता एता गुजर गया जी चले नो सड़ते मैं तन होड लेते सा हाँ हाँ नथाय रहो जान है सू निमी Ide Yaan है सू पीप जी मैं मैं इसको दाखडरोरा का ले जाती हूं ऐटी का लासन वाल हो वैसे हाया वाल हो वैसे वाल हो वैसे मैं जानिए जी वाल हो एअवाल हो ऐसी , वाध हो ऐए इसी Duchích मैं इसको ना दात दडढ होना kole ले जाती हूं वाध सोईलासम ता ठीक हो जाती हा उजाती हु ये व्शान हो जाती है ये मारी परानी नख्रानी ये रहनी अंकल परेंद से बहुत प्यार करती है लुक्न जरा शी कि यह जो जा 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 जैसे तुम्हारी मर्जी वैसे अभी को खास भूख तो नहीं है तुम जीबे बैठे हो ना इसलिए तुम्हेरी दाहिम ठीक है बिलकुल ठीक है बार्नस्ट! यही बाले को सबस्तरृ प्रूत के जाए। झाए। हाँ पर जब जब जगें आद्मियों की डिप्टियां लगा है जादी गई हैं जी हमारे आदमी हर जगे पहुंच चुके हैं जी इलाके में दाखिल होने वाले कुटे बिल्यों पर भी नजर रखी जा रहे हैं चार आदमी हर वक्त इबरहीम साथ के नजदीक रहने चाहिए और किसी खैर आदमी को इबरहीम से दस फिट के फासले पर लिए ठीक है जनाब बजाई शाद है वो जी खाना त्यार है जी सुमेरा बीबी कह रही थी खाए वो प्लाव से खाना लगवा तो ठीक है जनाब बजाई शाद है तो नमाजा मत क्या है फूजी मलक रोशन आया बैटा है जी आपका हुकम हो तो जी मैं किस वक्त आया था वो वो सुबो आप शिकार पर गए थे ना जी उससे पहले का आया हुआ है आपका हुकम नहीं था ना जी इसलिए मैंने अर्ज नहीं किया था क्या कहता है वो वो जी माफी मांगना चाहता है जी माफी उसे बिठा अभी सोचूंगा महीं ठीक है जनाम बजा इर्शाद जनाम आओ पुत्रे आओ आओ असलाम बबाचान माशाला वह तुमने तु कमाल कर दिया है अपनी दोनों बेनों से नंबर ले गई हो शाबश बलो क्या नाम लोगी कुछ नहीं बबाचान आप दुश्रमिंदा कर रहे हैं मैं ठीक है मैं खुद ही कुछ तुम्हारे लिए चीज पस अपना पसंद करोगी जहां दाखला मिलेगा बाबाजान अब तो मेरिक के साथ तुम्हारे तुम्हारे तुछ नंबर ही बहुत अच्छी हैं पैसे अगर कम नंबर भी होती ना तो दाखला तुम्हारे लिए कोई मसला नहीं था नेम एनी कॉलेज मुझे पता है बाबाचा मगर इस तरह मज़ा नहीं आता आदमी का दिल में तो गिल्ट रहता है ना यह को पत्री तुम पत्री इस तरह सोचा मत करो अब जो नेमत खुदा की तरफ से अता हो उसके नाशुक्री नहीं करनी शाहिए आदमी अपने कद से नहीं अपने हैसित से अपने ख्याला से दिल जनी मानी मेरी बाद, दिल जनी मानी मेरी बाद, आचाओ, खाना काले झाल झाल आय दूत चाह पीलाओ जी हाँ हाँ पीलूंगी आप चाह वारांद करो आय चाह पीलाओ से तो बढ़ वैसी क्या दिया ना पीलूंगी अच्छलाओ बिस्मिल्लाओ बिस्मिल्लाओ जी जी है आदियो हाँ पस हाँ तौबा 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 दूत गिलास में नहीं छोड़ते हैं तो बद्शगूनी होती है वो कही नहीं छोड़ते हैं तहां बूरी बाद पील पीलूंगी अच्छलाओ एक तो बाबाजान ने जबरदसी का के इतना खाना खिला दिया है अब बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं आप पीलू अजड़ measurement तराग छोड़ते ही छोड़ते हैं यहै भील ने आप पीलूक बूलना भीलना टो बिल्कल नहीं वो काही नहीं आप, बूलना तो नहीं आप बिल्कुल नहीं र anxi सुमेरा जाग दी पढ़िये लिए जी या अब भूल ला तो नहीं रही कुछ नहीं बस ऐसे इशायरी के किताब हाथ आगी थी वहीं पढ़ रही है बैं मेरी समझ में तो इमान नल यह शायरी वहरी आती नहीं और यह जो मॉडन पोईटरी होती है यह अनीम अनाइन्स वाला यह तो दुलकुल पल ले नहीं बाती है यह तो अपने अपने शौक की बात है बाजी अब देखिये ना मुझे राइडिंग नहीं आती और ना ही मु हमारे नाल क्यों नहीं चलती है मेरी कुछ फ्रेंड्स आ रही है कॉलिज की बाजी उन्हें गाउं देखने का बहुत शौक है उन चुड़ेलों को रुखसत करके ही आउंगी तैसीन बाजी नहीं आई बड़ी बोर है एड़ी सुस्ते एड़ी सुस्ते के क्या बताओं हाला अगार छुड़े मेरे लिए शेव का बानी करो तो यह उच्ड़ो पर कि उत्व कि उत्वार दूप निकल आई है उच्बां कमर क्या डरता है फिर देख उड़ा क्या करता है चल उचाब शाबश उच्छ उच्च उच्छा क्या है आपके इतिलागी अर्षा है कि मारे कॉल में चुट्टी है अच्छा चुट्टी है तो मैं क्या कह रहा था मैं यह कह रहा था कि देखो वक्ट जो है ना बहुत कीमती तो जो लोग इसकी कदर नी करते हो जिंदी की दौड़ में बहुत पीछे रहे जाते हैं इसलिए जल्दी से चलो ठोटो शाबश नीन नीन के बारे में सुक्रा अफलातून और वो क्या है जाली जाली नूस ने यह कहा है कि दिन के वक्त सोना उतना ही नुक्सान दे जितना के रात के वक्त जागना कैसी अच्छी बात की उटके दाद दो आई यह अश्लाने कि आओ मकी उठो मेरे लिए कप चाय तो यार करो फॉरण चलो उटा उटो एक और आगे अच्छी बात कर दो यहां आजगल की ओलादें लोग कहते हैं कि नौजवान जो है वो हमारी का मुस्तक्विल यहां मुस्तक्विल एजे करते हैं सबसे पहले इस मुस्तक्विल के उपर से रिजाई हटाते हैं करेक्ट अच्छी की जंटे मेरे लिए वो शेयुका पानी करो अटोष के जल्दी से शभ पानी करोगी तो एक प्याली चाय भी तो यरो टेक्वेरे सिंपल हां इस जाहिए भी मिनिनां एक और ये मखी तो कुछ शेयर सोगे मेरा हिए मैं सिरिस मखी मकई शोवा के सिरिसोगी चले यज़े से क आपके गरम गरम प्याली चाय की बनाता हूँ और आपको एक गरम गरम पानी का कप देता हूँ आपसे शेव करें बिल्कुल बात ही खत्म होगी रहने देगे रेस्ट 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 प्रापर रेस्ट चलो हुआ है अब मुझे जगाई दिया तो मैं बना देती हूँ ज़ी थाने से गुल्लू को बुलाने के लिए क्यों पताने जी ये पुलिस वाले पूरी बात तो बताते नहीं बस ये कह रहा था कि गुल्लू को थानेदार साहब ने बुला है क्यों लेकिन फिर कल तो मैंने उसे कह दिया था कि गुल्लू को डॉक्र साहब ने जुलने से मना किय लेकिन उख रहा था कि कल यानी आज उसे जरूर पेश होना होगा लेकिन थानेदार को गुलू से क्या काम हो सकता है एक तो हर आदमी हमें हमारा काम समझाने आ जाता है अपने अलाके में उने वार्दात पर नजर रखना हमारी ड्यूटी है लेकिन जराब कोई वार्दात हुई होता मैं इसका फैसला तुम करोगे या मैं तुम्हे वार्दात की तारीफ मलूम है तो अब बताओ तुम मौकई वार्दात पर मुझूद है जया तो फिर वकुगा की इतला थाने में क्यों नहीं दी बात यह जी कि उस वकद गुलू की हा प्रदात यह जी वेहुश था जी उस वर्द क्या हो आता इसे हीटर की गैस खुली रह गई थी उसकी वज़ा से तो गैस बंद क्यों नहीं कि तो क्यास इसने इसनी बंद नहीं की कि यह ऐसा कार नहीं सकता था क्यूंकि इसके दोनों आत बंद हुए थे ठीक है ना तो जाहर है कि इसके आत किसी ऐसे शक्स ने बंद दे थे जो इसे नुकसान पोचाना चाहता था तो यह पुलीस केस कैसे ना हुआ अब तुम बोलो इसको कैर रहे हैं आप मैंने तो अपना ब्यान लिक्वा दिया है तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैंने तुम्हारी उस तोता मैना की कहानी पर यकीन कर लिया लेकिए बात सिर्फ यह है जनाब कि हम लोग जो है ना जी हम जी इस बात को आगे नहीं बढ़ाना चाहते तो आप तो बराय मेर्वानी मैर्वानी करें जी शकल से तो तो तुम दोनों अच्छे खासे पड़े लिखे लगते हो चार लफ कानून के भी बाड़ो अगर सर देखे ना वो ठीक है तुमारी आरत अभी ठीक नहीं है जाओ जाकर अराम करो लेकिन तांदरोस तो होता ही तो नहीं पहुंच जाना जी अगर तुम बेगुना हुए तो हम तुमारी मदद करेंगे समझे चलिए चलिए भाट कर रहा हूं नवस्की बात कर रहा हूं उह वो देखो आंके दिखाओ, उधर से मारो, ने ठीक है, चल्ड़ लेकिन माजी, अच्छा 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 अब तुम अपनी डाक्टरी शुरू ना कर देना, आखिर लोग तुम्हारी इन गोलियों, कैपसूलों और टीकों से पहले भी तो तंदरूस्त हुआ करते थे ना, लेकिन हैं आप, अम्मी जान की इस द्वाई में इनकी द्वाएं भी शामिल हैं, और अम्मी की द्वाई से अच्छी द्वा, आज तक बनी नहीं, इजाद ही नहीं हुई, क्यों अम्मी जान, मेरी बात सुनो, मैं आपको एक बात बताता हूं, देखें, बात यहा है कि वो पिचार किसके देरी कि दो अपकर नैं तूमर एया हैं, लगा है, इए म होँई इए टूमर इए कि ऌते हैं ? मेरा जा पिटा देखो क्या लिखा पड़े तो सही अला है ओ माजी आप भी तो पुराने वक्तों की ओड़तों की तरह एक टेलीग्राम के ऊपर क्या माट कुछ मी नहीं वो मैं जहां काम करता हूं ना सिर्फ उनका टेलीग्राम है जी बुलाया है मुझे उसे बिटा खैरियत है ना बिल्कुल खैरियत है माजी कोई कोई ऐसी बात नहीं एक तो माजी आजकल वक्त का बड़ा चक्कर है अब देखे ना जरा-जरा सी बात प माजी मेरी बास हो इदर आएं बैटे आदमी परेशान हो ला तो आदमी का बड़ पैशर हाय हो जाते इसलिए आप बिल्कुल परेशान ना आराम से पैखे यह अपनी सिद्रा का अमरून निसा ने रोक लिया होगा उसकी बेटी तबस्म से बहुत दोस्ती है ना सिद्रा की कमरून नसा लो ना सिद्रा तुमने तो कुछ खायी ने बातों में लगी हुए ने ने आटी प्लीज मैंने बहुत खाया जी तो आप कुछ कह रहे थे यह बहुत अच्छा करती है आप यह अपनी जात की तरभीयत की है आपने बहुत कम नज़ा आती है आज कर जी शुक्रि देखिए मैं अजमल की हरकत पर बेहत शर्मिनता हूं मैंने तो उससे बात करना छोड़ दिया है मगर आप शायद मुझे भी वैसे ही समझ रही है नहीं यह कैसे हो सकता है आप तो देखिए सिद्रा बीबी वक्त के साथ साथ आपको मालू होगा कि वही लम्हे वही पल जिन तो उनमें कैसे कैसे रंग पैदा हो जाते हैं जिन्दगी के सफर में आने वाली तलखियों को चोटी स्टेशन की तरह देखना चाहिए आप आप मेरी बातों से कहीं बोर तो नहीं हो रहे हैं मुझे तो यकीन ही नहीं आता कि आप अजमल साहब के भाई हैं हलो गुट पाबंदी ये वक्त मुझे बहुत पसंद है शुक्रिया सर अमेरे मेज के दाएं तरफ की दराज में सेलवर कलर की एकचाबी पड़ी है उस चावी से लोहे का वो शर्फ कुलता है जो इसर तुलकुल तुमारे सामने है अगर तुमने टेलेफोन अपनी जगा से नहीं अठाया तो देख सकते हो जहां सर चावी से उस शर्फ को खोलो और शर्फ में से काले रंग का एक डबा ने कालो डबा जादा बड़ा नहीं है एट बाई फूर इंचिस का होगा और यह डबा मुझे पहुंचा दो जी बेटर सर लेकिन कहां जी कब एक प्राइवी टेक्सी लो अगर तुम छे बजे भी चलो तो साड़े नौ बजे तक यह पहुंच ज़कते हो जी जी बेटर जैंजर कुछ थोड़ा बहुत देखा है जी मैंने हुए लग हाँ जी वो नहर है जी मेरे जहन में है यह नहीं जी राष्टर उसर बता प्रेश्टर सोर्बता भी जी बेटर जी जी बेटर जी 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 बेटर चैनस पैसे हैं जी मेरे पास पैसे तो हैं जी आच जी पदावेटें कि यह सर कोफी और चाय और प्योंगे ने सर शक्रिया जी मेरी एक कपको बेतल जी में गालबन नीन आ रही है नहीं सर कुछ खास नहीं साथ वाले कमुले में तुम्हारा विस्तल लगा हुआ है जाकर सोजाओ तीन बज़े में तुम्हें उठा दूना जी अगर तीन बज़े तो उन्देरा होता है सर इसलिए तु कह रहा हूं मैंने चाहता है कि इस किसी भी आदमी के नजर तुम पर पड़े लेर के पाहर खानशायवास के राका है और उसके बहुत से लोग तुम्हें पहचाबते हैं जी मैंने टेक्सी वाले को भी समझा दिया है यहां से में रोड तक तुम लोग कहीं नहीं रूखोगे और किसी से बात नहीं करोगे जी अजिए यहां तुम जाओ सौजाओ शाबश रात क्यारा बश गया है अच्छाब लाफिजी अच्छाब अपर शब्र खेर अच्छाब अच्छाब अब ही और कितनी दूर जाना है मैं सो सामने दरखतों का जुन्ड है ना उसके पीछे कैम्प लगाया है यह बात तो तुम पिछले केई मील से कहते आ रहे हो शाहबाद ठक गए हो ना बशिकार में तो यह सब कुछ होता है अभी थोड़ी देर में तुमारे सामे हेरन मारेंगे उसे रोस्ट करेंगे बहुत का मज़ा ही कुछ होर होता है वैसे बाई घंटे अगर कोई शिकार ना मिला तो कोई मुतवादल बंदोबस्तों खाने पीने का है ना हाँ खान भाई मुझे तो बहुत शक्त भूक लग र अपने अंकल के लिए कोई शिकार का इंसाम करो ना वैल डाल वैल डाल अभी तुम्हारे वहाँ पहुंचने से पहले शिकार वहाँ पहुंच चुका होगा लो भाई इबराहीम आज हिर्नों को हमारे आने की खबर हो गई है कोई कमवक्त नदर ही नहीं आ रहा है वह मुझे तो इन हिर्नों में कोई दिल्चस्पी नहीं है बहराल